तो दोस्तों, मुसाफिर लंबी दूरी तय कर गृह जिला तो पहुंच रहे हैं, लेकिन घर तक का सफर हुआ काफी मुश्किल। और क्या करेंगे मुसाफिर। तो दोस्तों, कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने पहले नाइट कर्फ्यू तथा बाद में 15 मई तक का लॉकडाउन लगा दिया है। जी हां दोस्तों, ताकि कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ा जा सके। पर ट्रेनों का परिचालन होने की वजह से देश की विभिन्न हिस्सों से लोगों का आना जाना जारी है। वहीं लॉकडाउन की वजह से सड़कों पर वाहनों की रफ्तार पर लगी ब्रेक का खामियाजा दूसरे प्रदेशों से लौट रहे लोगों को उठाना पड़ रहा है। उन्हें अपने गंतव्य स्थल तक जाने के लिए कोई सवारी ही नहीं मिल रही है। कुछ ऐसा ही नजारा लहेरियासराय बस स्टैंड पर देखने को भी मिला, जो विभिन्न जगहों से चलकर अपने घर तक जाने के लिए बस अड्डा पर खड़े थे, लेकिन इन यात्रियों में पुरुष,महिला सहित बच्चे भी शामिल थे। कोई दिल्ली तो कोई बेंगलुरु से ट्रेन से माध्यम से Darbhanga पहुंचे, लेकिन यहां पहुंचने के बाद उन्हें भारी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि सड़कों पर ना तो ऑटो और ना ही यातायात के अन्य साधन उपलब्ध होने की वजह से खुले जगहों पर घंटा बिताना पड़ रहा है। जी हाँ दोस्तों, आलम यह है कि अगर यातायात के कोई साधन मिलते भी हैं तो उन्हें मनमाने रुपए देना पड़ता है। वहीं दूसरी तरफ लॉकडाउन की वजह से दुकान बंद होने के कारण खाने पीने में भी समस्या हो रही है। ऐसे में एक बड़ा सवाल सामने ये आता है कि यदि बाहर से यात्री आएंगे और स्थानीय बसें एवं ऑटो नहीं चलेगी तो फिर बाहर से आए यात्री अपने गंतव्य तक कैसे पहुंच सकेंगे। निश्चित रूप से इस समस्या पर प्रशासन को कोई ठोस से ठोस कदम उठाना ही चाहिए, ताकि प्रदेश से आ रहे लोग सुरक्षित अपने गंतव्य स्थल तक पहुंच सके। तो दोस्तों, इसी साथ हम आपसे विदा। साथ ही आपको हमारे यह जानकारी कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और इसीलिए उसे लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। शुक्रिया दोस्तों, तब तक के लिए आप घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए।